शिवानी कुमारी और अविशेक कुमार का नाम इन दिनों काफी जोड़ा जाता है ज़ादतर लोग अविशेक को सिवानी का बॉइफ्रेंड समझते हैं पर क्या है इनके रिस्ते की सच्चाई इस वीडियो में हम यही जानेंगे इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखे दोस्तों जैसा के आपको पता है शिवानी एक गरीब फैमिली में जन्मी शिवानी ने अपने स्कूल की फीस से पैसे बचा बचा कर एक फॉन खरीदा और उसी से उन्होंने टिक टॉक वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया काफी मेहनत के बाद उनका एक वीडियो वाइरल ह हुआ और वहां से वो फैमस होती चली गए टिक टॉक से शिवानी ने फैम तो बहुत कमाया था पर पैसे ज़्यादा नहीं कमा पाई थे लेकिन वो फैमस हो रही थी तो आगे उन्हें काम मिलने की उम्मीद थी इसी बीच आया साल 2020 जिसमें टिक टॉक के साथ बहुत से चा जा रहा था तबी एक दिन अविशेक कुमार सेवानी के पास आए उन्होंने बताया कि तुमारी बहुत अच्छी फैन फालोइंग है जिसका तुम्हें फायदा मिलेगा तुम यूट्यूब पर ब्लॉग वीडियो बनाना स्टार्ट कर दो पहले तो सेवानी और उनकी माने इसके लिए मना किया पर जब अविशेक ने उन्हें समझाया कि यहां से अच्छी इंकम भी होती है तो शिवानी वीडियो बनाने को तैयार हो गई जब शिवानी ने ब्लॉग वीडियो डालना स्टार्ट किया तो सुरू से ही उनकी वीडियो पर व्यूज आने लगे और उ दोस्तों अब अविशेक ने सिवानी को उनके म्यूजिक वीडियो में काम करने का ओफर दिया शिवानी उसके लिए भी राजी हो गई जिसके बाद इनके कई म्यूजिक वीडियो भी आए अब ये दोनों काफी जादा साथ देखे जा रहे थे फिर जब सिवानी बिग बॉस में गई तो ये चर्चा बहुत तेज हो गई कि क्या अविशेक सिवानी के बॉइफरेंड है तो जब इस चीज पर जादा बात होई तो अविशेक ने खुद क्लियर किया कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम साथ में काम करते हैं और अच्छे दोस्त हैं वहीं शेवानी का भी एक इंटर्विव सामने आया जिसमें उन्होंने बोला कि अविशेक से रिष्टा सिर्फ दोस्ती का है और वो मेरे मेनेजर हैं तो दोस्तो ये थी सिवानी और अविशेक के रिष्टे की सच्चाई आप लोगों को इनकी जोड़ी कैसी लगती है ह हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो में दीगरी जानकारी पसंद आई हो तो हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में